ये 130 करोड देश वाच्चों के जीवन की रक्षा करने का अभ्यान है भारत में गाउं का प्रधान हो या देश का प्रधान नतरी कोई भी नियमों से उपर नहीं है साथियों, लॉकडाउन के दोरान देश की सर्वोच्च प्रात्विक्ता रही ऐसी स्थिती ना आये कि किसी गरीब के घर में चूला न जले केंद्र सरकार हो, राज्य सरकारे हो सिविल सोसाइटी के लोग हो सभी ने पूरा प्रयास किया कि इतने बड़े देश में हमारा कोई गरीब भाई भेन भूखा न सोए देश हो या व्यक्ति समय पर फैसले लेने से संबेदन सिल्टा से फैसले लेने से किसी भी संकट का मुकाबला करने की शक्ती अनेक गुना बढ़ जाती है इसलिए लॉकडाउन होते ही सरकार प्रदान मंत्री गरीब कल्यान योजना लेकर आई इस योजना के तहट गरीबों के लिए पौने दो लाग करोड रुपिय का पैकेज दिया गया साथियों बीते तीन महिनों में बीस करोड गरीब परिवारों के जंदन खातों में सीधे 31,000 करोड रुपिया जमा करवाए गए है इस दोरान 9 करोड से अधिक किसानों के बैंक खातों में 18,000 करोड रुपिय जमा हुए है इसके साथ ही गावों में स्रमीकों को रोजगान देने के लिए प्रधान मंत्री गरीब कल्यार रोजगार अभियान तेज गती से आरम कर दिया गया है इस पर सरकार पच्चास हजार करोड रुपिय खर्च कर रही है लेकिन साथियों एक और बड़ी बात है जिसने दुनिया को भी हरान किया है आस्चरे में डुबो दिया है